बाबा आते हैं तो हमें वो बातें बताते हैं जो कभी हमारे मन चित्त में नहीं थी। जैसे कि हम नहीं जानते थे कि मैं आत्मा हूँ। यहाँ तक भी थोड़ा बहुत समझते थे कि मेरी एक आत्मा है और हम मर जाएंगे, आत्मा निकल जाएगी। लेकिन मैं आत्मा हूँ और मेरा एक शरीर है और मैंने चौरासी चोले लिए और छोड़े और इसके बाद भी मुझे आगे यात्रा करनी है या मुझे घर जाना है, ऐसी बात हमें नहीं मालूम थी, है ना। तो ऐसे ही बाबा हमें आत्मा के विषय में, बाबा के विषय में, ड्रामा के विषय में बहुत सारी नई नॉलेज देते हैं। उनमें से एक बात जो बाबा हमें बहुत अच्छी समझाते हैं वो ये कि आत्मा का स्वधर्म पवित्रता है। आत्मा की नेचुरल क्वालिटी प्योरिटी है, आत्मा की नेचर प्योरिटी है। अब आप देखो कि दुनिया में, चाहे आप समाज में देखो, चाहे विज्ञान में देखो, चाहे आप किसी और रीति से देखो, है ना, मनुष्य क्या समझता है कि मनुष्य की बेसिक नेचर इम्प्योरिटी है, है ना। जैसे समझते हैं कि काम जो है, काम विकार, वो तो नेचुरल है। इम्प्योरिटी में भी वैसे तो पांच विकार आते हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, lust, anger, ego, attachment, greed. लेकिन बाबा हमें कहते हैं कि काम विकार जो मुख्य पहला विकार, क्योंकि बाबा कहते हैं जहाँ काम विकार है वहाँ क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार ज़रूर होगा। तो विज्ञान हमें कहता है, साइकोलॉजी हमें कहती है कि लस्ट तो नेचुरल है, है ना, काम विकार तो नेचुरल है। जब से इस जन्म हुआ तब से ऐसा समझते हैं कि ये तो हमारी बायोलॉजिकल नीड है या नेचुरल है। या आप देखो कानून में भी क्या कहेंगे कि अगर विकार नहीं है तो वो क्या शादी है, है ना। तो कानूनन भी शादी की है तो माना विकारी संबंध ज़रूर होना चाहिए, और अगर विकारी संबंध नहीं रखते तो सोचेंगे कि कोई गलत पाप हो रहा है, जैसे है ना, गुनाह हो रहा है, तो फिर उनको छुट्टी भी दे देंगे कि भाई ये तो बेचारा या बेचारी है जिनके विकारों की पूर्ति नहीं हो रही है, तो इनको इस शादी से फ्री कर दो। तो आप समाज में देखो, विज्ञान में देखो, कैसे भी देखो, तो हर प्रकार से सोचते हैं कि लस्ट या काम विकार नेचुरल है, नॉर्मल है।
लेकिन बाबा जैसे हमें हर चीज़ का सत्य ज्ञान देते हैं, ऐसे बाबा हमें ये भी समझाते हैं कि बच्चे तुम्हारी जो नेचुरल स्टेट है वो प्योरिटी की है। तुम्हारी जो मूल जो गुण है या स्वधर्म है आत्मा का, वो पतितपना या विकार नहीं है, वो तो प्योरिटी है। और बाबा हमें कहते हैं अगर तुम इस प्योरिटी को एक्सपेरिमेंट करोगे तभी एक्सपीरियंस करोगे, क्योंकि अभी इस दुनिया में क्या है, सभी पतित हो गए ना, तो हमारे पास ऐसे एग्जाम्पल्स भी नहीं होते जो पवित्र हो। और बाबा हमें कहते हैं कि पवित्रता भी तन मन धन की कंप्लीट पवित्रता। जब हम विकार कहते हैं तो हाँ, काम विकार मुख्य, लेकिन जब हम संपूर्ण पवित्रता कहते हैं तो तन मन धन की जो संपूर्ण पवित्रता है वो जिस आत्मा में धारण हो जाती है वो आत्मा बहुत शक्तिशाली हो जाती है, है ना। तो बाबा हमें ये समझाते हैं कि पवित्रता सुख शांति की जननी है। और हमें बाबा ने ज्ञान ये समझ दिया कि जब आत्मा पवित्र थी तो शरीर भी निरोगी था और आत्मा सुख शांति की दुनिया में दो युगों तक रहती थी। तो जहाँ पवित्रता थी वहाँ सदैव सुख शांति थी। और जैसे द्वापर युग से आत्मा पतित बनती गई तो दुख और अशांति बढ़ते बढ़ते ये पूरा दुख धाम बन गया। तो अब बाबा हमें कहते हैं कि अब तुम्हें फिर से उस सतयुगी सुख शांति की दुनिया में जाना है तो तुम्हें पवित्र बनना पड़ेगा, है ना। और उस पवित्रता के लिए बाबा हमें स्मृति भी दिलाते हैं और शक्ति भी देते हैं। अब हमें समझना है कि जब हम पवित्र बनते हैं, जैसे बाबा की श्रीमत ही समझ लो, मानो हमें कुछ ज़्यादा समझ भी नहीं आया कि पवित्र होने से क्या होता है, लेकिन मान लो हमने समझा कि भगवान ने हमें श्रीमत दी है पवित्रता की, तो हम पवित्र बने। तो बाबा कहते हैं अब इस पतित दुनिया में पवित्र बनना मासी का घर नहीं है, है ना। बहुत सारे आपको विघ्न आएंगे, पेपर आएंगे। तो बाबा कहते हैं इसीलिए पवित्र बनने के लिए सिर्फ पवित्र बनने का इंटेंशन नहीं चाहिए, पवित्र बनने के लिए बहुत शक्ति चाहिए।
है ना? और वो शक्ति कैसे मिलेगी? अब आप देखो, जैसे बाबा हमें कहते हैं कि तुम पवित्र बनना चाहेंगे, एक कदम बढ़ाएंगे, है ना? अब मान लो सेलिबेसी भी दूसरी बात, आप मान लो भोजन ही पवित्र कर रहे हैं, भोजन की शुद्धि आपने पहला कदम बढ़ाया कि भाई आज से हम जो है अपना भोजन शुद्ध रखेंगे, ना लहसुन प्याज, ना कोई आ, वैसे कोई अखाद्य चीज़, ना कोई ऐसी चीज़, ना कोई पी, ऐसा पीने वाली चीज़, ना खाने वाली चीज़, ऐसा हम कुछ स्वीकार नहीं करेंगे और बाबा की याद में रहकर शुद्ध भोजन बनाएंगे और स्वीकार करेंगे। तो आप देखेंगे वैसे देखने में तो बहुत साधारण बात है, लेकिन उसमें भी कई विघ्न आएंगे, है ना? कई तरह की आप बातें सुनेंगे या आपको ऐसे कई तो ऐसे भी कह देंगे, पांच व्यक्तियों के बीच आप बैठे होंगे ना तो पांच को इनविटेशन देंगे कि आप हमारे इस प्रोग्राम में आना, और आपको कहेंगे आपको तो क्या ही बुलाएं, आप तो कुछ खाते पीते नहीं हैं, है ना, तो आपको आना हो तो आ जाना, इस प्रकार से भी कहेंगे, जैसे इससे पहले हम खाने ही जाते थे, है ना। तो इस प्रकार से कई तरह की बातें आएंगी। या आप देखो, एक माता मुझे कहती थी कि युगल कहते हैं कि अब तो तुम्हारे साथ एक टेबल पे बैठ के खाने का ही दिल नहीं करता, क्योंकि तुम्हारा भोजन अलग है, मेरा भोजन अलग है, तो अब ऐसा लगता है जैसे हमारे बीच में कोई कनेक्शन ही नहीं है। तो इस प्रकार की कई बातें आपके सामने आएंगी, है ना। कई कहेंगे अब तो तुम किसी काम के ही नहीं रहे, तुम कहीं ले जाने लायक ही नहीं रहे, क्योंकि तुम्हारे तो वहाँ खाने के इतने नखरे होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आती हैं। क्यों? छोटी सी भी धारणा के लिए। क्योंकि बाबा हमें कहते हैं जब हम पतित दुनिया से पावन दुनिया की तरफ जाते हैं ना, तो माया बहुत विघ्न डालती है। मैं आपको बहुत छोटी सी एक बात बताती हूँ इसमें। एक माता मुझे कहती थी कि दीदी मैं सुबह अमृत वेले उठती तो मेरे युगल रोज़ मुझे टोकते, कहते बात एक ही है, चार बजे उठो, पाँच बजे उठो, छः बजे उठो, चार चार बजे उठ के ऐसे भूतों की तरह बैठ जाती हो, कोई आवश्यकता नहीं है, तो छः बजे भी उठ के भी वही कर सकते हो जो चार बजे करते हो। तो इस प्रकार से वो रोज़ मुझे कहते। तो मैंने एक दिन उनको कहा, अगर बात एक ही है, आपने कहा ना बात एक ही है, तो ऐसा करते हैं आप मुझे सप्ताह भर चार बजे उठ के योग करके दिखा दो। चार से पाँच आप योग करो ना करो, आप मेरे साथ उठ के बस चार से पाँच बैठ जाना, है ना, और एक दिन भी मिस नहीं करना। एक सप्ताह आप मेरे साथ चार से पाँच उठ के बैठ जाना सीधे, तो मैं मान जाऊंगी कि चार बजे और छः बजे में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि आप छः बजे उठने वाले चार बजे भी कर पा रहे हैं। तो जब मैं ये मान जाऊंगी तो मैं छः बजे उठने लगूंगी आपके साथ, है ना। तो <laughs> अब ऐसा चैलेंज हो गया।
तो युगल जो है वो पहले दिन अलार्म लगाए, अलार्म बंद करके सो गए। दूसरे दिन भी कोशिश की, नहीं उठ पाए, तीसरे दिन भी की। तो उसके बाद एक उसके उसके चौथे दिन युगल को कहते हैं, वैसे बात तो तुम्हारी ठीक है, ये चार बजे में ऐसा क्या है कि उठा ही नहीं जाता। <laughs> तो वो कहते हैं, चार बजे उठने वाला योगी होता है और माया योगी को तंग करती है। माया भगत को तंग नहीं करती। पाँच बजे उठने वाला भगत होता है, छः बजे उठने वाला भोगी होता है और सात बजे उठने वाला रोगी होता है। <laughs> तो माया ना तो भोगी, ना रोगी, ना भगत की दुश्मन होती। माया किसकी दुश्मन होती है? योगी की। तो जब आप चार बजे उठेंगे ना तो माया खूब तंग करेगी। तो इसीलिए बाबा हमें कहते हैं कि जब भी हम श्रीमत पर चलते हैं ना तो माया हमें बहुत तंग करती है। तो जब हम पवित्रता का भी कदम बढ़ाते हैं, जब बाबा हमें समझाते हैं कि बच्चे तुम्हारी मूल नेचर पवित्रता है, तन मन धन की संपूर्ण पवित्रता, तुम्हारे एक भी शरीर के किसी भी अंग से ना कोई कान में पतित शब्द जाना चाहिए, ना आंखें कुछ पतित देखें, ना मुख कुछ पतित स्वीकार करे, ना तुम इंद्रियों से कोई विकार में जाओ। जब तुम्हारी मनसा में भी किसी के लिए कोई पतित संकल्प या भावना ना आए और जब तुम्हारा एक भी कणा किसी पतित कार्य में नहीं लगेगा, तब जाकर तुम पवित्र बनेंगे। और जैसे जैसे हम ये पवित्रता के लिए कदम बढ़ाते हैं ना, तो माया हमें कई प्रकार से तंग करती है, है ना। और बाबा हमें कहते हैं जब माया तंग करती है तो हमें बहुत शक्ति चाहिए। ये भी बात बहुत अच्छी समझाई कि दुनिया में कहते हैं कि भगवान सर्वशक्तिवान है, है ना, लेकिन वो कौन सी शक्ति देते हैं वो कोई नहीं जानते, क्योंकि भगवान को सर्वशक्तिवान समझने वाले तो ये समझते हैं कि भगवान को याद करने से हमारी नौकरी हो जाएगी, है ना, हमारी सगाइयाँ शादियाँ हो जाएंगी या हमारे रोग ठीक हो जाएंगे। लेकिन बाबा कहते हैं बाबा के अंदर वो शक्ति नहीं है कि वो परिस्थिति बदले। बाबा हमें कौन सी शक्ति देते हैं? सहन शक्ति, सामना करने की शक्ति, परख शक्ति, निर्णय शक्ति। तो बाबा हमें कहते हैं कि जब तुम पवित्रता की राह पर चलते हो तो तुम्हें बहुत योगी होना पड़ेगा, तुम्हें बुद्धि योग मेरे साथ रखना होगा, तब तुम्हारे अंदर इतनी सहन शक्ति होगी, सामना करने की शक्ति होगी कि जो भी पेपर तुम्हारे सामने आएंगे ना, उनको तुम पार कर सकेंगे, है ना। एक माता मुझे कहती थी कि जब मैं पवित्र रहने लगी तो मेरे युगल ने मुझे पागल पागल कहकर पागल खाने भेज दिया। ठीक है? और बहुत शुरू की बात बता रही हूँ, आज से तीस वर्ष, पैंतीस वर्ष पहले की। तो क्या होता, उस समय समाज अलग होता था ना तो उस समय बात अलग होती थी, उस समय बहुत पुरुष प्रधानता भी थी। तो उस समय पर युगल ने क्या किया कि पागल पागल कहकर उनको पागल खाने भेज दिया। तो कहती, जब मैं पागल खाने चली गई तो मुझे डेढ़ महीने पागल खाने में रहना पड़ा। तो जब मैं डेढ़ महीने पागल खाने में रही तो आप समझो कि कितनी सारी कैसी परिस्थिति, कैसा मेरा वायुमंडल रहा होगा। लेकिन मैंने बाबा को खूब याद किया और मैंने बाबा को कहा, चलो बाबा, बहुत अच्छी बात है, मैं पागल खाने में हूँ ना, निकलने के बाद तो मैं पागल हूँ ना, तो पागल तो कुछ भी कर सकता है, <laughs> फिर उसको कौन रोक सकता है। तो अच्छी बात है कि मैं डेढ़ महीने जो भी समय है, मुझे तो नहीं पता था डेढ़ महीने है, लेकिन मैंने सोचा बाबा चलो पागल बनना ये तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इसके बाद तो युगल किसी को कंप्लेन करने लायक भी नहीं रहेंगे, पागल तो कुछ भी कर सकता है, तो मैं अपनी मर्ज़ी से श्रीमत पर चलूँगी। तो मैंने डेढ़ महीने बाबा को खूब दिन रात याद किया और जो भी वहाँ पर परिस्थितियाँ आई ना, उन सारी परिस्थितियों को मैंने पार कर लिया। और जब मैं बाहर निकल गई तो उसके बाद पूरी जीवन मेरी बड़ी सुखमय हो गई, क्योंकि कुछ भी करूँ तो सामने वाला कहे अरे भाई तुम इसे क्यों टोकते हो, ये तो वैसे ही मेंटली ठीक नहीं है, आपको मालूम ही है। <laughs> तो कहती कि मैं आराम से रात रात योग करती, आराम से मैं श्रीमत पर चलती, जो चाहे पहनती, जो चाहे खाती, मैं मेरे जीवन जो है एकदम मुक्त हो गई। तो आप सोचो कि ये ये मैं आपको कोई इंस्पिरेशन के लिए नहीं कह रही, लेकिन एक परिस्थिति के लिए कह रही हूँ कि इस प्रकार से भी ऐसी परिस्थितियाँ आती हैं, लेकिन बाबा हमें कहते हैं ऐसी भी परिस्थिति में जो बाबा के बच्चे हैं वो बाबा को याद कर इतनी सहन शक्ति, इतनी समाने की शक्ति अपने अंदर धारण कर लेते हैं कि वो पेपर पार हो जाता और उनकी पवित्रता की धारणा पक्की हो जाती। आप आदि की कहानियाँ सुनते हैं कि कितनी मार पड़ी है ना, ऐसे कमरे में बंद कर देते थे, हाथ पांव बांध देते थे और उस समय पर खाना नहीं देते थे, लेकिन वो जो सारे पेपर थे वो कैसे पार किए? इसी बात से पार किए दादियों ने कि बाबा को याद किया और जो भी हुआ उसको सहती चली गई। तो मारने वाले के हाथ दर्द हो गए, लेकिन मार खाने वाले का कुछ नहीं हुआ। तो फिर अंत में क्या होता कि अपनी जो धारणा है उसकी जीत हो जाती। तो बाबा हमें कहते हैं कि इस प्रकार से तुम्हें अपनी पवित्रता की धारणा को पक्का करना है।
और जब तुम इस पतित दुनिया में पवित्र बनने जाएंगे ना, तो इस पतित दुनिया में तुम्हें कोई साथ नहीं देगा, लेकिन मैं जो सर्वशक्तिवान तुम्हारे साथ हूँ, मैं इनफ हूँ। अगर तुम मेरी याद में रहेंगे तो तुम्हें किसी से कोई तकलीफ नहीं होगी। कोई भी बात हुई तुम उसे सहकर समाकर पार कर लेंगे और पवित्रता की धारणा पर पक्के रहेंगे। तो ये जो बाहर से पेपर आते हैं ये बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इसमें तो हम और बाबा साथ हैं। लेकिन जब पेपर अंदर से आते हैं अपने स्वभाव संस्कार से, वो बड़ी चैलेंज होती है, क्योंकि उस समय पर तो हम बाबा के विरुद्ध खड़े हो जाते हैं, क्योंकि हम अपने संस्कारों के साथ हो जाते हैं। तो बाबा उसके लिए हमें कहते हैं कि तुम्हें बहुत अच्छा अभ्यास करना है अपनी दृष्टि को बदलने का। अब आप देखो, ये जो दृष्टि है, बाबा कहते हैं ना, आंखें नुकसान करती हैं, और ये आंखें ही जो है, ये स्त्री पुरुष, काला गोरा, है ना, सुंदर असुंदर, हाँ, जवान बूढ़ा, सब कुछ ये आंखें देखती हैं। तो आपने सुना है ना, सूरदास ने अपनी आंखें निकाल दी, क्योंकि कहा ये आंखें बड़ी पापी हैं। लेकिन बाबा हमें कहते हैं, बाबा हमें बहुत सुंदर बात समझाते हैं कि आंखें नहीं देखती, आत्मा बुद्धि बल से आंखों के द्वारा देखती है ना। हम आंख से देखते हैं, लेकिन हमें आंख से क्या दिखाई देता है वो तो हमारी बुद्धि पर है। अब आप देखो, छोटी सी बात है, एक सुंदर स्त्री का शरीर देखते हैं तो उसमें आकर्षण होती है, लेकिन जब मंदिर में जाते हैं और एक सुंदर देवी की मूर्ति देखते हैं तो उसमें उस प्रकार के विकार की जागृति नहीं होती। क्यों नहीं होती? अब है तो दोनों ही सुंदर सुंदर शरीर, लेकिन क्यों विकारी वृत्ति नहीं जागृत होती? क्योंकि वहाँ जो स्मृति है, वो स्मृति क्या है? ये देवी है, और यहाँ स्मृति क्या है? ये स्त्री है। तो बाबा हमें इसीलिए कहते हैं कि ये जो स्मृति और वृत्ति का कनेक्शन दृष्टि से है। तो आपकी जैसी स्मृति होगी वैसी दृष्टि होगी। जब हमारी स्मृति बदल जाती है तो हमारी दृष्टि भी बदल जाती है। इसलिए बाबा हमें कहते हैं, दृष्टि को बदल देंगे तो दृष्टि के आधार से संकल्प चलते हैं, भावनाएं इमर्ज होती है और कर्म होते हैं। तो अगर हमें दृष्टि बदलनी है तो हमें काम किस पर करना पड़ेगा? स्मृति बदलने पर। तो बाबा इसीलिए हमें कहते हैं कि अपनी स्मृति को बदलो, रोज़ अभ्यास करो, एकांत में बैठकर अपने से बातें करो और अभ्यास करो कि मैं एक आत्मा हूँ और मैं शिव बाबा की संतान हूँ।
खूब अभ्यास करो इसका। और आत्मा का कोई जेंडर होता है? आत्मा की कोई एज होती है? कोई कास्ट होता है? कोई कुल होता है? धर्म होता है? कुछ नहीं होता। तो आत्मा का तो स्वधर्म है शांति पवित्रता बस। तो अपने को जब उस आत्मिक स्मृति में स्थित करेंगे, बाबा की याद में स्थित करेंगे, तो अपने अंदर के जो देह भान के संस्कार हैं, जो जो संस्कार स्त्री पुरुष देखते हैं, जो संस्कार काला गोरा देखते हैं, है ना, जो संस्कार आयु देखते हैं, वो संस्कार मर्ज होते जाएंगे और अपनी पवित्रता के संस्कार इमर्ज होते जाएंगे। और बाबा कहते हैं जब इस प्रकार से रोज़ अभ्यास करेंगे तो अभ्यास करने से अपनी दृष्टि जो है वो भाई भाई की होती जाएगी, क्योंकि भाई भाई माना जेंडरलेस, जहाँ पर कोई स्त्री भाई बहन की बात नहीं है, कोई शरीर के जेंडर की बात नहीं है। तो जितना अपने को आत्मा देखेंगे तो दूसरे को भी देखते वक्त ये आत्मा है, भाई है, ये स्मृति आएगी और उस आधार से दृष्टि बदल जाएगी और अपने जो विकारी संस्कार है वो इमर्ज नहीं होंगे। तो बाबा कहते बहुत अभ्यास करो इस भाई भाई की दृष्टि का। लेकिन इसमें जो एक बात बाबा ने आज बहुत अंडरलाइन की वो ये है कि एकांत में बैठकर अपने आप से ये ज्ञान की बातें करो। अब आप देखो, एकांत में सारे दिन बैठते हैं, है ना, एकांत में चिंतन मनन करना, अंतर्मुखी होकर बैठना, एकांत माना एक के अंत में लीन होना, एक शिव बाबा की याद में बैठना, सारे देह और देह के धर्मों को भूल कर, संबंधों को भूल कर बैठना, ये अभ्यास हम कितना करते हैं। क्योंकि योगी जो है वो एकांत प्रिय होना चाहिए, है ना। आज मनुष्य कैसा हो गया, मनुष्य एक मिनट भी अपने फ़ोन के बिना नहीं रह सकता, है ना। एक सेकंड भी आप देखना, एक सेकंड मिलता है तो फ़ोन पकड़ लेता है। क्यों? क्योंकि वो योगी का कंप्लीट ऑपोजिट हो गया है। तो जो योगी होता है उसकी क्वालिटी क्या होती कि वो कितने भी कार्य के बीच में उसकी रुचि होती है कि मैं एकांत में रहूं, मैं अपनी मन बुद्धि को इस देह और देह की दुनिया से फ्री कर बाबा की याद में बैठूं। और जो भोगी होता है वो सारे दिन क्या कहेगा, मुझे कोई बात करने को चाहिए, मुझे कोई घूमने को चाहिए, मुझे लोनली लगता है, लोनली लगता है। ये कौन कहता है, है ना, अति भोगी। <laughs> आजकल क्या है, मनुष्य को, मुझे एक एक कन्या है आ, मेरे ख्याल से 21-22 वर्ष की होगी तो मुझे एक दिन कहती मेरी लाइफ बहुत लोनली चल रही है ना तो इसीलिए बहुत एंग्जाइटी होती है। तो मैंने कहा कितने लोनली हो आप सारे दिन में क्या किया? तो सुबह से तीन पार्टी कर चुकी है वो है ना? लेकिन उन पार्टीज़ के बीच में जो आधा घंटा एक घंटा मिलता है उसमें लोनली हो जाती। <laughs> तो ये क्या है? क्योंकि मनुष्य आत्मा का इतना बुरा हाल हो गया है कि एक सेकंड भी अपने साथ उसको रहना मुश्किल हो गया। तो बाबा कहते जैसे जैसे हम ज्ञान स्वरूप, गुण स्वरूप बनते ना तो हमारे अंदर ये निशानी दिखाई देनी चाहिए कि हम एकांत प्रिय बने। हम एकांत में बैठकर एक बाबा की याद में अपने मन को मगन कर सुख आनंद का अनुभव करें। और जब हम इस प्रकार से चलते हैं और बहुत अभ्यास करते हैं, मैं आत्मा हूँ और मेरे प्यारे बाबा सर्वशक्तिवान हैं, गुणों के सागर हैं और बाबा की लाइट माइट से अपने को भरपूर करते हैं तो दृष्टि भाई भाई की बनती है और उस भाई भाई की दृष्टि से विकार उत्पन्न नहीं होता। तो ये पवित्र बनने की बात है। अब हमें एक और चीज़ समझनी है जो बाबा हमें समझाते हैं कि पवित्रता से क्या होता है। तो बाबा हमें कई बार एग्जाम्पल देते हैं मुरली में कि जैसे एक चुंबक होती है। <coughs> तो चुंबक का कार्य क्या है? लोहे को खींचना। लेकिन लोहे को वो तब खींचेगी जब लोहा साफ हो। अगर लोहे में जंक होगी तो चुंबक की तरफ वो खींचता नहीं है। तो बाबा कहते हैं ऐसे ही आत्मा बाबा के साथ समीपता का अनुभव करेगी। आत्मा में वो गुण है, एक पवित्र आत्मा जिसका सर्व संबंध शिव बाबा से है, उस आत्मा को तो शिव बाबा से सदा बहुत निकटता, समीपता का संबंध अनुभव होना चाहिए। बिना किसी मेहनत के भी हमें बहुत निकटता और समीपता का संबंध अनुभव होना चाहिए। लेकिन जब मुझ आत्मा में ये इम्प्योरिटी की जंक होती है, तब हम बाबा के साथ वो समीपता का अनुभव नहीं करते। लेकिन जब हमारी तन मन धन की पवित्रता के अभ्यास के आधार से और हम अपनी जो ये याद के अभ्यास के आधार से जितना अपने को पवित्र बनाते जाते हैं, तो पवित्र आत्मा सहज योगी बनती जाती है। पवित्र आत्मा को योग लगाना नहीं पड़ता, ऐसा अनुभव होता है जैसे मैं जहाँ जहाँ हूँ मेरा बाबा वहाँ वहाँ है। और पवित्र आत्मा सदा जैसे बाप की छत्र छाया, जैसे बाप की लाइट माइट के घेरे में रहती है और सदा ऐसे अनुभव करती है कि मैं शांति, सुख, स्नेह के सागर की गोद में समाई हुई हूँ।
सर्वशक्तिवान की बाहों में समाई हुई हूँ। और आप विचार करो, जिस आत्मा का ऐसा अनुभव होगा उसकी स्थिति कैसी होगी। अगर सारे दिन आप बाबा के समीप हैं तो आपकी स्थिति कैसे होती जाएगी? बाप समान। तो बाबा इसीलिए हमें कहते हैं कि पवित्रता के आधार से तुम पावन दुनिया के मालिक बनेंगे, क्योंकि जैसे जैसे हम पवित्र बनते हैं उतना हमारा योग सहज लगता है। योग के आधार से हम बाबा के समान स्थिति में पहुंचते जाते हैं और हमारे अंदर के दैवी संस्कार इमर्ज होकर हम दैवी संसार के लायक बनते जाते हैं। तो ये बाबा आज हमें समझाते हैं। और इसमें बाबा हमें एक और बात समझाते हैं आज स्लोगन में कि बीती को फुल स्टॉप लगाना है, हिम्मत का कदम बढ़ाना है तो बाबा की मदद मिलेगी, है ना। देखो, मनुष्य आत्मा का जो स्वमान होता है उसका आधार क्या होता है? उसके पास्ट एक्सपीरियंसेस, है ना। जैसे मान लीजिए आप बचपन से टॉपर रहे हैं स्कूल में, तो आपका स्वमान क्या है? मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ। लेकिन मान लीजिए आप कभी चालीस के ऊपर नहीं गए स्कूल में, तो स्वमान क्या रहता है कि मैं तो डल हूँ। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है, है ना। तो बाबा हमें कहते हैं कि इस पतित दुनिया के मापदंड के आधार से, है ना, जैसे मैं आपको बहुत छोटा सा एक एग्जाम्पल देती हूँ। आप कई बार देखते होंगे कि कई ऐसी आत्माएं होती हैं जिनका संस्कार होता है थोड़ा अंतर्मुखी रहने का, है ना, जिसको इंट्रोवर्ट कहते हैं आजकल। वो थोड़ा अंदर रहते हैं, ज़्यादा बोलते नहीं, ऐसे बहुत आगे आकर अपने आप को व्यक्त करें वो वाली पर्सनालिटी नहीं होती। तो मनुष्य क्या सोचता है, ये बोलता नहीं तो शायद सोचता भी नहीं होगा, समझता भी नहीं होगा। <laughs> तो उनको उस प्रकार से लेबल कर दिया जाता है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि कोई बोलता नहीं तो सोचता नहीं या समझता नहीं। हो सकता है बहुत वाइज हो लेकिन बस बोलते कम है। लेकिन उससे क्या होता कि कई जब हर हमेशा कंटिन्यूअसली वो मैसेज बाहर से मिलता है कि ये तो ऐसे हैं, है ना, कई कह देंगे तो गूंगे हैं, ये तो बोलते ही नहीं। तो इस प्रकार से जब बार बार कहा जाता है तो आत्मा का भी स्वमान जो है वो नीचे चला जाता है। तो बाबा हमें कहते हैं ये जो पतित संसार है ना, इसने हमेशा अपने पतित मापदंडों से हमें कुछ ना कुछ मैसेज दिए हैं।
और उस आधार से या पतित संसार में जो हमारे अनुभव रहे, उस आधार से हमारे अंदर कई बातें स्मृतियों के रूप में चलती हैं, स्वमान के रूप में चलती हैं, है ना। कई बार हमारा स्वमान नीचा है, कई बार हमारी स्मृतियाँ कड़वी हैं, लेकिन बाबा अब हमें कहते हैं उन सारी बातों को फुल स्टॉप लगा दो। वो जो सारी स्मृतियाँ तुम कैरी कर रहे हो ना, क्योंकि बाबा हमें कहते हैं अब ये तुम्हारा नया जन्म है, अब पिछले जन्म की बात भूल जाओ। जैसे एक आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा जन्म लेती है तो पीछे जन्म का इरेज हो जाता है ना, ऐसे बाबा कहते हैं अब पिछले जन्म की बात सोचकर उसे सब भूल जाओ। और फिर वो जो बातों ने जो आपकी हिम्मत की टांग तोड़ दी थी, है ना, जो हमें हिम्मतहीन बना दिया, जो कदम हम उन बातों के कारण, उन स्मृतियों के कारण, स्वमान की कमी के कारण नहीं बढ़ा पा रहे थे, तो बाबा कहते अब श्रीमत जो भी तुम्हें कहती है, मैं तुम्हें कहता हूँ कि तुम चार बजे उठ सकते हो तो उठ सकते हो, मैं तुम्हें कहता हूँ तुम विश्व परिवर्तन कर सकते हो तो कर सकते हो। तो बाबा कहते हैं ये समझो कि शिव बाबा का एक एक महावाक्य मेरे लिए है और जो शिव बाबा कहता है वो मैं कर सकता हूँ। तो उस हिम्मत को हमें बढ़ाना, हिम्मत के कदम को बढ़ाना है कि बाबा ने, सत्यता के सागर ने जो कहा है, जो मुरली मेरे प्रति चलाई है, वो हंड्रेड परसेंट मेरे लिए है और मुझे उस पर अब कदम बढ़ाना है। मुझे ये सोचना ही नहीं है कि पास्ट में ऐसा हुआ था, मैं इस लायक हूँ या नहीं, या पता नहीं है ना मुझसे होगा या नहीं। बाबा कहते हो बीती बातों को ख़त्म कर दो, अब मैं तुम्हारा बाप हूँ, मैं तुम्हारा शिक्षक हूँ, मैं तुम्हारा सतगुरु हूँ और मैं जो तुम्हें श्रीमत पर हिम्मत का कदम बढ़ाने को कहता हूँ वो बढ़ाओ, और जब तुम वो कदम बढ़ाएंगे तो मैं तुम्हें मदद दूंगा। और जहाँ आपकी हिम्मत है, बाप की मदद है, तो क्या होगा, सफलता ही सफलता होगी। और जब वो सफलताएं मिलती जाती हैं तो आपका भी वो जो स्वमान खो गया था ना, वो वापस आता है। लेकिन पहले आपको ये दो चीज़ें करनी पड़ती हैं। पहले वो जो बीती बातों की स्मृतियों को भुलाकर बाबा को सामने रखकर, साक्षी रखकर हिम्मत का कदम बढ़ाना पड़ता है, है ना। देखो मैं एक छोटी सी बात बताती हूँ। एक भाई आते थे, मुझे कहते थे कि मैं दिन में तेरह घंटे सोता हूँ और अगर तेरह घंटे ना सोऊं तो मेरा हेडेक होता है, मेरा ये होता है, वो होता है, जो भी उनको लगता था मैं बीमार हूँ। तो बाबा के पास आते आते उन्हों अंदर ये आया कि जब भगवान मुझे चार बजे उठा रहा है तो मैं उठ क्यों नहीं सकता।
तो चार बजे उठने लगे और धीरे धीरे उनकी वो सारी पिल्स छूट गई, सारी उनकी तकलीफ़ छूट गई, संस्कार भी परिवर्तन हो गया। क्यों? क्योंकि वो जो पिछली जो अपना प्रोग्रामिंग थी या अपने बारे में जो धारणाएँ थी, उनको छोड़ने की हिम्मत दिखाई और बाबा की श्रीमत पर चलने की हिम्मत दिखाई कि भगवान कह रहा है तो कैसे नहीं होगा। और जब बाबा के कहने पर किया तो मदद भी मिली, अनुभव भी हुआ और उस अनुभव के आधार से स्वमान भी बढ़ गया। ठीक है? अच्छा, ओम शांति।